नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका medicine reviews and tips YouTube channel पर। आज हम Macpod CV Syrup के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। Macpod CV Syrup का मुख्यतः उपयोग बच्चों में BacterialInfection की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है। आइए इस सिरप के बारे में अधिक विस्तार से जानते हैं। यह सिरप कैसे काम करता है, कहाँ इस्तेमाल होता है, इस सिरप के क्या बेनिफिट्स है, क्या साइड इफेक्ट्स है, इस सिरप से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस video में मिल जाएंगे, तो video को आखिर तक जरूर देखें। मैक्लॉयड्स फार्मास्यूटिकल कंपनी का तीस एम एल का यह सिरप आपको निन्यानवे रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगा। बात करते हैं इस सिरप में मौजूद कंटेंट के बारे में। Macpod CV Syrup में Cefpodoxime Proxetil I P fifty M G और clavulanic acid I P thirty one point two five M G यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद सेपोडॉक्सिम यह एंटीबायोटिक ड्रग के क्लास में आता है। यह हमारे शरीर में मौजूद BacterialInfection को खत्म करता है और उसे दोबारा होने से रोकता है। और Clavulanic एसिड यह एक बीटा लैक्टामेज इनहिबिटर है जो प्रतिरोध को कम करता है और बैक्टीरिया के खिलाफ Cefpodoxime Proxetil की गतिविधि को बढ़ाता है। बात करते हैं इस सिरप के यूजेस की। डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस्तेमाल करते हैं। इसका उपयोग बच्चों में BacterialInfection होने की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है। साथ ही यूरिन इन्फेक्शन की समस्या, निमोनिया, ब्रोंकाइटिस, टॉन्सिल्स, सुजाक, साइनस और साथ ही गले में इन्फेक्शन होने की समस्या और अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन जिसे हम ऊपरी श्वसन तंत्र इन्फेक्शन भी कहते हैं, और साथ ही अन्य प्रकार के BacterialInfection की समस्या दूर करने के लिए डॉक्टर इसे बच्चों में इस्तेमाल करते हैं। बात करते हैं इस सिरप से होने वाले साइड इफेक्ट की। यदि आपको इस सिरप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि बताए गए साइड इफेक्ट्स महसूस हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। इस सिरप से आपके बच्चों को मतली, उल्टी, दस्त, एलर्जी, थकान, पेट दर्द, उलझन और कब्ज यह साइड इफेक्ट हो सकते हैं। बात करते हैं यह सिरप इस्तेमाल करने से पहले क्या-क्या सावधानियां लेनी चाहिए। यदि आपके बच्चे को इस सिरप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है या फिर कोई साइड इफेक्ट्स महसूस होते हैं तो इस सिरप का इस्तेमाल ना करें। यदि आपके बच्चे को और कोई मेडिसिन दे रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करें ताकि आपके बच्चों को ओवरडोज या फिर ड्रग इंटरेक्शन ना हो। और साथ ही इस सिरप का इस्तेमाल करने से पहले इसे अच्छे से हिलाएं, उसके बाद ही इस सिरप का इस्तेमाल करें और आपके बच्चों को ओवरडोज ना दे और बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की खुराक ना छोड़े और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें। बात करते हैं इस सिरप के dose के बारे में। आप अपनी समस्या और एज बताकर इस सिरप का dose आप अपने डॉक्टर या फिर फार्मेसी से पूछ ले। याद रखें दोस्तों, हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोगी की स्थिति, रोगी की आयु और अन्य कारणों के आधार पर इस सिरप का dose अलग हो सकता है, इसलिए इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह के अनुसार करें। एक साल से ऊपर वाले बच्चों को पाँच एम एल दिन में दो बार सुबह और शाम दे सकते हैं और एक साल से नीचे वाले बच्चों को टू पॉइंट फाइव एम एल दिन में दो बार सुबह और शाम दे सकते हैं या फिर अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार भी इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इस सिरप से जुड़ी और भी कोई जानकारी चाहते हो तो हमें कमेंट करें और अगला video किस दवा पे होना चाहिए ये भी हमें कमेंट में बताएं।
यदि आपको इस video से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो video को लाइक करें और medicine reviews and tips YouTube channel को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि आपको आगे आने वाले video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यह video देखने के लिए धन्यवाद।